नमस्कार, Yoga My Life पर आप सबका स्वागत है। आज के वीडियो का एक जो खास शीर्षक है, टाइटल है, मन को विकसित करने का एक खास उपाय है। मन को विकसित करना बड़ा ज़रूरी है। मन अगर विकसित नहीं होगा तो हम विकसित नहीं होंगे, सिंपल सी बात है। हमें बातें समझ नहीं आएंगी, हमें ज़िंदगी समझ नहीं आएगी, हमें बिजनेस समझ नहीं आएगा, हमें पढ़ाई समझ नहीं आएगी, हमें कुछ भी समझ नहीं आएगा मन अगर विकसित नहीं होगा। तो आज के वीडियो का जो शीर्षक है वो मन को विकसित करने की एक खास तकनीक के बारे में है। मन को विकसित करने की जो सबसे खास तकनीक है ना, सबसे पहले मन को देखना सीखना होगा, क्योंकि हम मन बन के जीते हैं, ये हमारी सबसे बड़ी समस्या होती है। हम मन बन के खुश होते हैं, हम मन बन के ही डरते हैं, और हम मन बन के ही दुखी होते हैं, मन बन के ही हंसते हैं और मन बन के ही रोते हैं। ये जो आदत है छोड़नी पड़ेगी। ये आदत बरसों पुरानी है, इतनी आसानी से छूटेगी नहीं। मन को जब तक आप अलग होके नहीं देखेंगे कि मेरा मन है, मैं मन नहीं हूँ, इस बात को जब तक नहीं समझेंगे तब तक कहानी समझ नहीं आएगी। मेरा मन है, मैं मन नहीं हूँ, इस बात को ख्याल में रखिए, तभी जो मैं खास विधि बताने जा रहा हूँ उसको तभी आप समझ पाएंगे। मन से जैसे जैसे अलगाव होगा ना, तो आपको मन की शक्तियाँ समझ आने लगेंगी, मन का पैटर्न समझ आने लगेगा, आपको ये समझ आने लगेगा कि आपको अपने ही मन को चलाना कैसे है। है ना बड़ी खास बात कि अपने ही मन को चलाना सीखना होगा। अभी तो हम मन को चलाना नहीं सीख रहे, अभी तो हम मन के कहे अनुसार चले जा रहे हैं, जैसे मन चाहता है वैसे हम उधर ही चल लेते हैं। मन रुलाता है रो लेते हैं, मन हंसाता है हंस लेते हैं। अगर आप मन को देखना सीख गए तो आपको समझ आ जाएगा कब रोना है, कब हंसना है, कब उठना है, कब पहनना है, कब बात करनी है, कब बात नहीं करनी। ये सबसे खास तरीका है मन को विकसित करने का, जो योग की भाषा में और वेदांत की भाषा में, वेदों की भाषा में इसको बोलते हैं साक्षी भाव। साक्षी भाव आपने काफ़ी बार सुना होगा। साक्षी भाव का जो अध्यात्म प्रयोग है वो तो होगा ही होगा। साक्षी भाव आपके जीवन के अंदर बहुत कुछ लेके आएगा, बहुत कुछ आप सोच ही नहीं सकते, इतनी सारी चीज़ें साक्षी भाव आपके जीवन में लेकर आएगा, आपके मन को विकसित करेगा। जब आप साक्षी भाव होके खुद को देखेंगे, खुद को देखने का मतलब यही होता है कि मन को देखना, कि मन के अंदर किस तरीके के विचार उठ रहे हैं, ये विचार क्यों उठा, किस कारण उठा। जब आप ये बात समझ जाएंगे तो आप अपने मन को मैनेज करना सीख जाएंगे। आपको पता चल जाएगा कि मेरा मन को अगर मैं ये विचार देता हूँ तो वो बदले में क्या देता है, अगर आप अपने मन को ये विचार देते हैं तो वो बदले में किस तरह के विचार देता है, ये तकनीक आपको समझ आ जाएगी। ये आसान नहीं है।
जितनी आसानी से मैं आपको बता रहा हूँ इतना आसान ये नहीं है, निश्चित तौर पे नहीं है। इसके लिए बहुत प्रैक्टिस लगती है। प्रैक्टिस करने का जो सबसे उत्तम तरीका है वो है इंट्रोस्पेक्शन। रात को सोने से पहले याद रखिएगा, रात को सोने से पहले आत्म अवलोकन करना है, इंट्रोस्पेक्शन करनी है। रात को सोने से पहले अपनी दिन में जितने भी काम किए हुए हैं उनको देखना है, ठीक है। सिलसिलेवार किसी भी काम के साथ जाना नहीं है। काम किए मतलब कि आप उठे, आपने क्या क्या दिन में किया, कौन से कपड़े डाले, सुबह उठते पहले किसको देखा, क्या चीज़ सबसे पहले की, ठीक है। इस तरीके से सुबह से लेकर रात तक आपको हर एक बात को सोचना है। इसके सोचने के बाद आपने अपने मन को देखने की कोशिश करनी है। शुरुआत में समझ नहीं आएगा, लेकिन धीरे धीरे समझ आएगा। जिस दिन समझ आ गया उस दिन आपकी ज़िंदगी पलटनी शुरू हो जाएगी। मन को जानने की विद्या आपके जीवन को पलटने वाली है। Thank you very much. आप सबका दिन मंगलमय हो। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और हमारे ऑनलाइन कोर्सेज हैं इन सब टॉपिक्स के ऊपर जो मैं बताता हूँ, चक्रास पे, माइंड पावर्स पे, माइंड पावर प्लस पे, कुंडलिनी साधना पे, स्वर योग पे, हीलिंग पे, प्राण विद्या पे, बहुत सारी चीज़ें हम ऑनलाइन सिखाते हैं। बड़े अच्छे से आप इन सब चीज़ों को सीख सकते हो और अपने जीवन में उतार सकते हो। Thank you very much. आप सबका दिन मंगलमय हो।